हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। क्लास ट्वेल्थ मैथ्स एनसीईआरटी में प्रश्नावली नौ दशमलव तीन है ना, आपका अवकल समीकरण चल रहा है, जिसमें देखे रखा है स्टूडेंट कि d y upon d x बराबर काट स्क्वायर एक्स को हल कीजिए। इसमें आपको एक समीकरण प्राप्त करना है, हल करना है। जैसे यहाँ पर अवकलित रूप देके रखा है स्टूडेंट, हमको यहाँ से बाई के फॉर्म में निकालना है। चलिए तो हल करते हैं। आपके पास d y upon d x दे के रखा है, d y upon d x ये कितना दे के रखा है, कॉट स्क्वायर एक्स है। यदि हम इसको पक्षांतर कर दें, ये दिया गया अवकल समीकरण है, ठीक है, यहाँ पे लिख लेना आप, दिया गया अवकल समीकरण। यदि यदि इसको पक्षांतर कर दिया जाए तो डी वाई बराबर कितना हो जाएगा, cot square x d x हो गया, इतना हो गया आपके पास डी वाई बराबर, ठीक है। फिर प्यारे भाई दोनों पक्षों में समाकलन करेंगे तो डी वाई बराबर समाकलन cot square x d x हो जाएगा, ठीक। इसके बाद यदि हम बात करें कि डी वाई यहाँ पर एक है तो एक का समाकलन होता है बाई, काट स्क्वायर एक्स का समाकलन ही नहीं होता है, तो हो जाएगा cosec square x minus one और डी एक्स हो गया, ठीक है प्यारे भाइयों। अब यदि आपसे कहूँ इसको अलग अलग कर दो तो अलग अलग आप करोगे, cosec square x d x और माइनस एक डी एक्स हो जाएगा। कासेक स्क्वायर एक्स का होता है समाकलन माइनस कॉट एक्स, ठीक, और फिर यहाँ पर एक का हो जाएगा एक्स प्लस सी क्या है समाकलन नियतांक। ये हो गया आपका आंसर। देखिए बिल्कुल सिंपल है और बहुत सारे क्वेश्चन इस प्रकार छोटे छोटे क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल तरीके से आप करोगे। दूसरा क्वेश्चन है आपके पास d y upon d x है, sec square x plus three x square को हल कीजिए, को हल कीजिए, ये करना था हल, ठीक है, इसको आपको हल करना है। तो हल करेंगे स्टूडेंट, देखिएगा दिया गया अवकल समीकरण, दिया गया अवकल समीकरण, दिया गया अवकल समीकरण कितना है, दिया गया अवकल समीकरण कितना है, तो d y upon d x है बराबर sec square x plus three x square. यदि डी एक्स को पक्षांतर कर दे तो डी वाई बराबर कितना हो जाएगा, sec square x plus three x square और पूरे का पूरा डी एक्स, दोनों पक्षों में तो समाकलन करेंगे ही, तो डी वाई यदि समाकलन कर दें तो दोनों को अलग अलग कर देंगे, ठीक है, फिर समाकलन three x square d x. बताओ भैया डी वाई का समाकलन बाई एक होगा, सेक स्क्वायर एक्स का टेन एक्स हो जाएगा, ठीक है, प्लस यहाँ पर है एक्स का एक्स क्यूब बटे तीन होगा, प्लस सी, तीन से तीन कैंसिल हो गया, तो आपके पास बाई बराबर आ गया tan x plus x cube plus c, यही आपका आंसर हो गया। तो आप सिंपल तरीके से इस प्रकार से कर सकते हैं। तो दो क्वेश्चन हो गए, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कि अवकल समीकरण आपके पास d y upon d x बराबर कितना है, under root four minus y square को हल कीजिए।
ये आपके पास दिया गया अवकल समीकरण है स्टूडेंट, इसमें से हमको वही बाई के फॉर्म में निकालना है, अरेंजमेंट करना है। जैसे यहाँ पे बाई है तो बाई के साथ ही रहना चाहिए और एक्स है तो एक्स के साथ में रहना चाहिए। यदि मैं इसको पक्षांतर कर दूं तो डी वाई बराबर कितना होगा, यहाँ पे four minus y square into d x होगा। लेकिन कभी ऐसा संभव है क्योंकि यहाँ पे बाई है तो यहाँ डी एक्स है तो डी एक्स के ही फॉर्म में होना चाहिए। तो यदि इसको इधर ले आऊँ तो one upon under root four minus y square d y हो जाएगा और ये हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा। ठीक है प्यारे भाइयों, इतना हो गया आपका कंप्लीट। अब यदि मैं डी एक्स को इधर कर दूं और one upon under root four minus y square d y कर दूं तो दोनों पक्षों में क्या करना पड़ेगा, समाकलन। दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, समाकलन करने पर कर दीजिए दोनों पक्षों में समाकलन। तो समाकलन हो गया डी एक्स, समाकलन हो गया one upon under root four minus y square d y. अब यहाँ पर एक अरेंजमेंट करूंगा, यहाँ पे तो एक्स हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा student one upon under root two का वर्ग minus y square d y. अब इसका आप फार्मूला बताओ, one upon a square minus x square का क्या होता है, तो होता है student sine inverse y by two. यहाँ पर एक नियतांक यदि जोड़ना चाहते हो तो समाकलन नियतांक यहीं पे जोड़ दो, सी प्लस। यदि साइन को इधर लाओगे तो बाई बाई टू मतलब बाई बटे दो और साइन एक्स धन सी, ये आपका आंसर आ गया। दो का पक्षांतर करना चाहें तो बाई बराबर ऐसा भी लिख सकते हैं two sine x plus c, ठीक है, यही आपका आंसर हो गया। तो अवकल समीकरण आपके पास देके रखा रहता है, अवकल समीकरण से हमको एक समीकरण निकालना है स्टूडेंट, है ना। तो सिंपल तरीका है और कुछ भी नहीं है, इस तरह के सारे क्वेश्चन आपको कराता हूं। और जो भी आप यदि नए हैं चैनल में, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, प्रीवियस वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहां से आप पढ़ाई करते रहें। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट, अवकल समीकरण d y upon d x बराबर one minus cos x upon one plus cos x को हल कीजिए। इसमें दिया गया अवकल समीकरण है d y upon d x बराबर one minus cos x upon one plus cos x. ये दिया गया अवकल समीकरण है, इसको चाहे तो आप परिमेयीकरण कर दें या तो इसको आप डायरेक्ट फार्मूले बेस्ड पर कर सकते हैं। पहले तो अपन डी एक्स को एक साइड ले जाते हैं तो डी वाई आप बराबर आपके पास हो जाएगा one minus cos x upon one plus cos x और इधर पूरा कर देंगे डी एक्स। ठीक है प्यारे भाइयों, तो डी वाई बराबर वन माइनस कॉस एक्स का फार्मूला होता है two sine square x by two, इसका होता है two cos square x by two, d x है तो डी एक्स समाकलन, दो से दो कैंसिल हो गया, तो डी वाई बराबर हो जाएगा साइन बटे कास तो होता है टेन, तो tan square x by two d x हो गया। टेन को अपन कन्वर्ट करेंगे सेक में, टेन को किस में कन्वर्ट करेंगे, सेक में, तो डी वाई बराबर कितना हो जाएगा sec square x by two minus one और यहाँ पे हो गया आपका डी एक्स।
अलग अलग कर दें तो डी वाई बराबर हो जाएगा sec square x by two d x minus one d x. Sec square x, sec square x का समाकलन, अच्छा समाकलन तो अपन यहाँ से करना शुरू किए स्टूडेंट, तो समाकलन दोनों पक्षों में करना होता है, जहाँ भी करेंगे दोनों पक्षों में करेंगे। तो यहाँ पर यदि मैं कह दूँ कि डी वाई का समाकलन वाई होता है तो अगले स्टेप में कर देंगे, तो सेक स्क्वायर एक्स तो टेन एक्स वाई टू हो जाएगा, वन बाई टू कांस्टेंट है वो नीचे आ जाएगा, एक का कितना होता है एक्स प्लस सी। अच्छा यहाँ पे यदि कर दिया जाए तो बाई बराबर टू पर है two tan x by two minus x plus c, यही आपका आंसर हो गया। छोटे छोटे क्वेश्चन है, मज़ेदार हैं, आशा और उम्मीद करता हूँ कि ऐसे क्वेश्चन तो आप सिंपल तरीके से कर पाओगे। क्वेश्चन आप देख सकते हो कि अवकल समीकरण d y upon d x है, one minus cos x upon one plus cos x है को हल करना है, ठीक है। देख पा रहे हैं ना, इस प्रकार अवकल समीकरण है। यहाँ पर कन्वर्ट अपन ने फार्मूले से कन्वर्ट कर दिया वन माइनस कॉस एक्स का sine square x by two और वन प्लस कॉस एक्स का cos square x by two. फिर आपने यहाँ पे साइन बटे कॉस का टेन एक्स कर दिया, फिर sec square x minus one, ये कन्वर्ट हो गया स्टूडेंट और आपका आंसर आ गया बाई बराबर two tan x by two minus x plus c. अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट, अवकल समीकरण ई पावर एक्स प्लस ई पावर माइनस एक्स डी वाई है माइनस ई की पावर एक्स माइनस ई power minus x d x बराबर जीरो को हल कीजिए। दिया गया आपके पास अवकल समीकरण है, अपन को क्या करना है कि जो भी एक्स के फॉर्म में है उसे अलग रखना है और जो भी वाई के फॉर्म में उसे अलग रखना है। यदि मैं इसको कन्वर्ट करना चाहूँ तो यहाँ पे ई के पावर एक्स रहने दीजिए, माइनस ई पावर माइनस एक्स है ना, यहाँ पे डी वाई है, ये माइनस इधर जाकर प्लस हो जाएगा, तो ई पावर एक्स माइनस ई पावर माइनस एक्स और ये हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा। इतना क्लियर, कितना हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा, ठीक। अब मैं इसको बाई को यहाँ पे सेफ रहने देता हूँ और पूरा इसको एक मल्टीप्लाई में, तो ये डिवाइड में हो जाएगा एक पावर एक्स एक पावर माइनस एक्स अपान एक पावर एक्स माइनस एक पावर माइनस एक्स और ये पूरा ब्रैकेट में कर देता हूँ डी एक्स कर देता हूँ। अब दोनों पक्षों में क्या करेंगे स्टूडेंट, दोनों पक्षों में एक्स के सापेक्ष समाकलन करने पर, दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, चलिए दोनों पक्षों में समाकलन कर दीजिए, कितना हो जाएगा समाकलन डी बाई समाकलन ई पावर एक्स माइनस ई पावर माइनस एक्स अपान ई पावर एक्स माइनस ई पावर माइनस एक्स। थोड़ा सा यहाँ पे देखें प्लस में था, ये प्लस में था तो ये प्लस में रहेगा और ये डी एक्स कर दिया। अब इस कंडीशन में कैसे हम समाकलन करेंगे, तो इसका समाकलन तो y हो जाएगा, इसका समाकलन कितना हो जाएगा y हो जाएगा। यहाँ पर एक स्टेप और कर देते हैं, ई पावर एक्स माइनस ई पावर माइनस एक्स, ई पावर एक्स प्लस ई पावर माइनस एक्स डी एक्स। नीचे वाले को टी मान लें तो ऊपर वाला ऑलरेडी हट जाएगा, समझ रहे हैं। तो यहाँ पर देखिएगा माना ई पावर एक्स प्लस बराबर टी, एक पावर एक्स प्लस एक पावर माइनस एक्स बराबर टी। एक्स के सापेक्ष अवकलन करोगे तो इसका तो यही रहेगा, माइनस सामने आएगा, इधर हो जाएगा d t upon d x. यानी प्यारे भाइयों यदि इसका पक्षांतर कर दें तो ई पावर एक्स माइनस एक power minus x d x बराबर डी टी। जी हाँ, यही चीज़ अपन को यहाँ पे मिल रहा है। तो बाई बराबर समाकलन वन अपान टी और इस पूरे के जगह हम डी टी कर देंगे और वन अपान टी का होता है log t plus c. T की वैल्यू पुट कर दो, आंसर आ चुकी है। अब क्या है यहाँ पे कंप्लीट ई पावर एक्स प्लस ई power minus x plus c, यही आपका आंसर हो गया। हमको हल करना था, बाई के फॉर्म में लाना था। आपके पास समीकरण दे के रखा रहता है, अवकल समीकरण स्टूडेंट मतलब अवकलित रूप में दिया रहता है, उसको हमको है ना मेन एक वक्र के रूप में बनाना रहता है। तो ये आपका हो गया है ना। आसान तरीके से कोशिश यही करता हूँ कि आप लोग अच्छे से सीख जाएं। अगला क्वेश्चन देखिए, अवकल समीकरण दे के रखा है d y upon d x बराबर साइन स्क्वायर एक्स, इसको हल करना है। तो दिया गया अवकल समीकरण स्टूडेंट यहाँ पर देखिएगा क्या करेंगे, यहाँ पर डी वाई है तो डी वाई रहने दी, डी एक्स को क्या करेंगे पक्षांतर कर देंगे, कितना हो जाएगा sine square x d x हो गया। दोनों पक्षों में क्या करेंगे समाकलन करने पर, दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, समाकलन करने पर अब हम किसी के सापेक्ष नहीं करेंगे क्योंकि एक साइड अपना बाई के सापेक्ष है, एक साइड एक्स के सापेक्ष। समाकलन हो जाएगा डी बाई, समाकलन हो जाएगा sine square x d x कर दीजिए। यहाँ पर है एक, तो बाई के रिस्पेक्ट में कितना हो जाएगा बाई हो जाएगा, ठीक है। साइन स्क्वायर एक्स है, इसका यदि हम तोड़ना चाहें तो इसका फार्मूला होता है one minus cos two x divide by two और यहाँ पे डी एक्स कितना हो जाएगा प्यारे भाइयों, तो यहाँ पर होगा अलग अलग दो फॉर्म में करेंगे तो एक हो जाएगा एक बट्टे दो डी एक्स हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा cos two x by two d x. यहाँ पर आपके पास एक बटे दो है तो कांस्टेंट आ जाएगा, बचेगा एक और एक का समाकलन होता है एक्स। कास टू एक्स का होता है साइन टू एक्स समाकलन, दो सामने आएगा मतलब नीचे जाएगा तो दो ऑलरेडी पहले से तो दो दूना चार हो जाएगा प्लस सी, और यही आपका आंसर हो गया। सिंपल है, है ना, बन जाएगा ना स्टूडेंट। आप लोगों को ये इस प्रकार के क्वेश्चन अच्छे से समझना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास अवकल समीकरण है, अवकल समीकरण d y upon d x बराबर टेन स्क्वायर एक्स को हल कीजिए। छोटा सा क्वेश्चन है इसलिए अपन जल्दी से करा देते हैं। इसको अपन करेंगे कैसे, दिया गया अवकल समीकरण वही लिखना पड़ता है, दिया गया अवकल समीकरण, दिया गया अवकल समीकरण कितना हो गया, तो अवकल समीकरण हो गया d y upon d x बराबर टेन स्क्वायर एक्स।
dy को अपन को यहीं पे रहने देना है, dx को पक्षांतर कर देना तो tan square x d x हो जाएगा। दोनों पक्षों में समाकलन करना है तो dy हो जाएगा समाकलन tan square x d x हो जाएगा। dy है यहाँ पे एक है तो एक का समाकलन y हो जाएगा। ध्यान रखना प्यारे भाइयों कि टेन स्क्वायर एक्स का समाकलन होता नहीं है, इसको चेंज करना है sec square x minus one में, ठीक, इतना क्लियर। अब आप देखें सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन कितना हो जाएगा तो टेन एक्स होगा माइनस एक्स प्लस सी, यही आपका आंसर हो गया, यही आपका करेक्ट आंसर हो गया। अवकल समीकरण दे के रखा था, ये था आपका अवकल समीकरण, है ना। अवकल समीकरण से हमने एक क्या निकाल दिया, वक्र निकाल दिया, ठीक है। तो इस प्रकार से आज के जितने भी छोटे-छोटे क्वेश्चन थे सभी महत्वपूर्ण हैं। अब सोचेंगे कि सर यहाँ से आएगा कि नहीं, तो ये क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है मैथ्स से यार। मैथ्स में ये क्लियर नहीं रहता कि यही क्वेश्चन आएगा, टाइप रहता है तो क्वेश्चन आ सकते हैं। जब आप छोटे-छोटे टाइप्स को पढ़ेंगे तभी आप आगे चल करके बड़े टाइप्स वाले क्वेश्चन कर पाएंगे। तो आशा और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।